काईज आज कल के यूथ में आईफोन को लेकर बड़ा क्रेज रहता है और इसी क्रेज को देखते हुए एपल अब सिर्फ तीन हजार रुपे में आईफोन बेचने वाला है जी आगाईज अब डिक सुन रहे हैं एपल अपने आईफोन लवर्स के लिए एक सब्सक्रिप्शन प्लान लेकर आने वाला है जिसमें आप एपल को हर महीने करीब तीन हजार रुपे देकर एक नया आईफोन ले सकते हैं ये प्लान फोन को EMI से खरीदने से अलग है क्योंकि इसमें आप फोन को रेंट पर ले रहे हैं और सब्सक्रिप्शन एंड होने पर आपको फोन वापस करना होगा अब आप सोच रहे होंगे कि इस प्लान में एपल का क्या फाइदा दरसल एपल ये चाहता है कि प्राइस के चकर में जादा से जादा लोग आईफोन खरीद कर एपल के इको सिस्टम में गुज जाएं जिसके जरीए एपल अपनी दूसरी सर्विसिस को असानी से बेच सकता है जिससे ये पूरा सब्स्रिप्शन मोडल काफी जादा प्रोफिटेबल हो जाएगा गाईज इससे एक बात तो केर है कि आने वले साल में लोगों का एक बड़ा हिस्सा आईफोन लेकर घूमेगा इलॉन मस्ट ने हाली में एक बहुत ही बड़ी अनाउसमेंट की है जिससे स्मार्ट फोन इंडस्री में तहलगा मत गया है उन्होंने एक प्रीमियम फोन लौंच करने की घोशना की है जो की पीचर्स के मामले में एपल के आईफोन से भी आगे निकल कर एपल को मात देनी की तैयारी में है दरसल इसके पीचे की वज़ा ये बताई जा रही है कि जब टेसला कंपनी घाटे में थी उस वक्त उन्होंने एपल को टेसला कंपनी खरीदने के लिए बात चीत करने की कोशिश की थी लेकिन एपल ने एलोन मस्क के साथ मीटिंग तर तरने से इंकार कर दिया था और शायद इसी बात को एलोन मस्क नहीं याद किया होगा और एपल किलर फोन को लॉंच करने की घोशना कर दी होगी दूसरी तरफ एपल भी इलेक्रिक कार्ज में टेसला को टक्तर देने के लिए उतर गई है अब इन दोनों की जंग में ये देखना काफी दिल्चस्प होगा कि जीतेगा कौन आपको क्या लगता है कि कौन जीतेगा कौमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए शेयर सब्सक्राइब और लाइक मिलता एगली वीडियो में